हेलो स्टूडेंट्स आज आप अप कलास बीए सेकिंड समेस्टर थर्ड कलास बीए ओनर्स स्कूल इन एकनोमिक्स वन समेस्टर वन दा टॉपिक इन्वेस्टमेंट फंक्शन पढांगे केंज ने अपने इंकम डिटार्मिनेशन मॉडल दे विच दस्या सी जा इंप्लाइमेट थियोरी दे विच ए दस्या सी के एग्रिगेट डिमांड दे दो कंपोनेंट सुन दे है कंजम्शन ते इन्वेस्टमेंट उन्हें ए वी दस्या सी के एग्रिगेट डिमांड दा अग्रिगेट डिमार्ड नू बदा उना हुन्द है ता इंवेस्टमेंट नू बदा के ही अग्रिगेट डिमार्ड नू बदाया जा सकता है एस करके एग्रिगेट डिमार्ड नू ज्यादा प्रभावित करनाड़ा फेक्टर कंपोनेंट इंवेस्टमेंट है एस करके केंज आज आपां इन्वेस्टमेंट दे मीनिंग टाइपस दे डिटार्मिनेंट्स बारे पढांगे आम पाशा देविच जा आम बोल चाल देविच एही क्या इन्वेस्टमेंट दा मतलब हुंदा है आपने पैसे नू जेहे कम्मा देविच लौना जितों जिनना नाल वद आमदन दी प्राप्ती होँए जा होर आमदन प्राप्त होँए उसनू इन्वेस्टमेंट केहा जानद है पर केंज देविच एकनोमिक्स देविच इन्वेस्टमेंट दा मतलब है कि आपने पैसे नू कोई वी मनुख जा व्यक्ती आपने पैसे नू दो त्रा नाल खर्च कर सकद है एक दा शेयर स्टॉक ते पराणियां फैक्टरियां खरीद के ते दूसरा नवियां मशीन नवियां बिल्डिंग्स ते नवियां फैक्टरियां ला के इन्वेस्टमेंट के है पहले तरीका है जड़ा, पहले तरांदा खर्चा, शेयर, स्टॉक ते पुराणिया फैक्टरिया नू खरीदन ते जड़ा कीता जन्द है ओदेनाल पोड़क्शन कपैस्टी देविच वादा नहीं हुन्दा, एकॉनमी दे पोड़क्शन कपैस्टी देविच कोई वादा नहीं हुन्दा, सिर्फ ओनर्शिप बदल दिये फैक्टरी एक व्यक्ति तो दूजे व्यक्ति दे हाथ चा आ जान दी है ज़ा दूजे तो पहले दे हाथ चा आ जान दी है एदे नाल सिर्फ ओनर्शिप बदल दी है एकोनमी दे आउटपुट दे इंप्लाइमेट दे विच कोई वादा नहीं होंदा ओ उने दा ओ नहीं रहनदा है एस नूजे ने फैनाशियल इन्वेस्टमेंट के है दूसरा है जदो एस तरह नाल पैसे नूज खर्च कीता जानदा है कि नविया मशीना ते नविया बिल्ड वीच वादा हुंदा है कैपिटल स्टाक देवीच चेंज हो जान दै नंतनी चून्स ए इंबीच खर्च करण पढ़ी मिचेए नहीं होवने खरनड खर्चा करता मिचीन है के दों कि रिदलना सून्ता एकॉनोमी में ते लिच मтесь टींद वादा हो अगयाक तक Capital Stock दे विच बाद्द हो गया, Capital Stock दे वाददे द्रील इंवेस्टमेंट कीहा जान द है? Capital Stock दे विच जीडा बाद्दा हों Deputy Capital Stock दे वादे नाल जा Real Investment नाल Production capacity वाददी है, Income बादी है, Employment वादद द है Real Investment द्रील कहें? Net Capital Formation कीहा, Net Capital Formation दे नाल आउटपुड थे, इंप्लाइमेंट, दोने वाददे है, एस तरह केंज दे, एकॉर्डिंग, इनवेस्टमेंट दा मतलब है, कैपिटल स्टॉक दा वादधा, हुना आपा पढ़ांगे, टाइपस ओफ इनवेस्टमेंट, पहले टाइप है, फैनांशियल इनवेस्टमेंट, फैनांशियल इनवेस्टमेंट हो हुनदा है, जदो शेयर, स्टॉक जा प्राणियां, फैक्टरियां नूँ खरीदे है जानदा है, एदेनाल प्रडक्शन के पैस्टी देविच कोई वादधा नहीं हुनदा, सिर्फ ओनर्शिप बदल दी है, एस नूँ फैनांशियल इनवेस्टमेंट के हा जानदा है, रियल इनवेस्टमेंट देनाल प्रडक्शन के पैस्टी देविच बादधा हुनदा है, इनकम ते इंप्लाइमेंट देविच बादधा हुनदा है, अगली टाइप है, इन्डूस्ड इन्वेस्टमेंट, इन्डूस्ड इन्वेस्टमे बाद प्राफिट मिलन दी उमीद हुन दी है ता इंवेस्टमेंट बाद कीता जन दै जे प्राफिट काट प्राफ्थ हुन दी उमीद हुन दी है ता इंवेस्टमेंट कीता जन दै जे प्राफिट लेवल दे उत्ते डिपेंड कर दै प्राफिट दे उत्ते डिपेंड कर दै तक आटे इंवेस्टमेंट कीता जानद है, एसनु आपन डाइग्राम नाण भी शो कर देया, OX एक्सिस्ति है, इंकम लेवल जा GDP टे प्रॉफिट, Y एक्सिस्ति है इंवेस्टमेंट, Induced investment करव है जिड़ा है, positive slow पाला हुँँद है, इस तरह दा हुँद है, आई आई करव है जिड़ा है, इनवेस्टमेंट करव है, ये induced investment नूँ शो कर रहे है, induced investment नो शो कर रहे है जदो income दा level बहुत कट है तो अज़ investment नहीं किता जा रहे है जिमें जिमें income level बाद रहे है जिमें जिमें profit level बाद रहे है उमें उमें investment किता जा रहे है जदो income दा level Y 0 है income cut प्राफट इनी का अमदन प्राफट हों दी संभावना है ता investment 0 किता जाओगा जदो income level बाद के Y1 हो गया बाद आमदन प्राफ्थ हों दी संभावना है जए इननी आमदन प्राफ्थ होगी investment करना ता investment बाद के हो जुगा I1 ता बाद इनना investment किता जाओगा जए income Y2 प्राफ्थ हों दी संभावना है जह Y2 आमदन प्राप्त होगी ता investment Y2 दे ब्राबर किता जाओगा जदो बाद आमदन प्राप्त हों दी समभावना हों दी है ता बाद आमदन प्राप्त हों दी समभावना हों दी है ता काट आमदन प्राप्त हों दी समभावना हों दी है इसनो induced investment केहा जानदा है अगला है autonomous investment autonomous investment profit तों प्रेरित नहीं हुँदा स्वायत निवेश इसनों केहा जानदा है ए profit level तों independent हुँदा है profit दियोते depend नहीं करदा profit चाहे zero हुवे चाहे ज्यादा हुवे ए investment उनना ही हुदा है जिनना government करना चाहूं दिया ए depression नू दूर करना वस्ते जा unemployment नू दूर करना वस्ते जा नविया तक्निकां लागू करना वस्ते innovations नू लागू करना वस्ते innovations कारण भी ए investment जिडा कीता जानदा है इनना कारणा करके investment कीता है depression नू दूर करना वस्ते unemployment नू दूर करना वस्ते नविया तक्निका अपनावन लागू करन वस्ते तेनो वेशन्स वस्ते एस इंवेस्टमेंट नू कीता जांदा है अटॉनमस इंवेस्टमेंट नू कीता जांदा है अटॉनमस इंवेस्टमेंट प्रॉफिट तों इंडिपेंडनेंट हुन दा है देपेंड नहीं करदा अटोनमस इन्वेस्ट्मेंट नू भी अपन डाइग्रम ना शो कर देया OX एक्सेस ते प्राफिट लेवल जा GDP नू शो कीता जा रहे Y एक्सेस ते आ इन्वेस्ट्मेंट इन्वेस्ट्मेंट करव OX एक्सेस दे पैरलल है आई आई करव इन्वेस्टमेंट करव है जब आई जिरो आई करव है अटॉनमस इन्वेस्टमेंट करव है जदो प्राफिट लेवल जा इंकम लेवल जीरो है ओदों भी इन्वेस्टमेंट आई जीरो दे पराबर किता जा रहे है जदों इंकम लेवल वाद के हो गया वाई इंवेस्टमेंट लेवल आई जीरो ही रहोगा इंवेस्टमेंट देविच चेंज नहीं किता जाओगा